नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Nai Umang में। तो जैसा कि आप सभी को पता है, अभी जो आपकी क्लासेस चल रही है वो Rajasthan High Court Group D exam 2020 के लिए आपकी क्लास वो कंटिन्यू से चल रही है। तो आज आपका जो ये मॉडल पेपर है वो आपका Rajasthan High Court Group D exam 2020 के लिए राजस्थान जीके का मॉडल पेपर है। इसमें हम रोजाना की भांति क्या है 20 क्वेश्चन करेंगे और ये 20 क्वेश्चन आपके जो आपका Rajasthan High Court Group D exam का जो आपका एग्जाम पैटर्न है, सिलेबस है, उसी के अकॉर्डिंग आपको प्रोवाइड करवाए जाते हैं। इसके अलावा अगर बात करें कि अभी Rajasthan High Court Group D exam 2020 की क्या एग्जाम डेट के बारे में अभी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो इसके बारे में आपको क्या ज़्यादा टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको अपनी स्टडी पे क्या है फोकस करना है, जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ो, अपना माइंड अन्य जगहों पे नहीं घुमाएं, सिर्फ अपना ध्यान है वो पढ़ाई पे फोकस करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपनी क्या है पढ़ाई पे फोकस करना है, ताकि आपको ये जो मिल सके एक अच्छी तैयारी के बदौलत। अगर आप अच्छी तैयारी करोगे तो आपका सिलेक्शन वो कोई नहीं रोक पाएगा। बाकी बहुत सारी अफवाहें होती हैं, उन पर ध्यान ना देवें। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस मॉडल पेपर को। शुरू करने से पहले एक बार फिर से सभी को राम राम। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, आपको बताना है कि राजस्थान के किस जिले में रन का बाहुल्य है, बताइए। राजस्थान के किस जिले में रन का बाहुल्य है, बताइए। चार ऑप्शन में से कौन सा आपका सही जवाब होगा? चार ऑप्शन आपको दिए हुए, बिल्कुल सही जवाब आपको बताना है क्या आ जाएगा इसमें। कहाँ पे है राजस्थान, किस राजस्थान के किस जिले में रन का बाहुल्य है? तो इसमें आएगा आपका जैसलमेर, ऑप्शन नंबर डी आएगा आपका बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्या आपका थार मरुस्थल की उत्पत्ति का सबसे प्रभावशाली कारण क्या है, बताइए। थार मरुस्थल की उत्पत्ति का सबसे प्रभावशाली कारण आपको बताना है क्या आएगा चार ऑप्शन में से, बताइए क्या आ जाएगा इसमें। तो इसमें आएगा आपका जो सही जवाब आएगा वो आएगा शुष्कता में वृद्धि, ऑप्शन नंबर ए अगर आपने किया है तो आप अपना एक नंबर जोड़ सकते हो। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है, बताइए कौन सा युग्म वो सही सुमेलित नहीं है चार ऑप्शन में से। ऑप्शन नंबर एक क्या दे रखा है, चित्तौड़ दुर्ग है वो क्या है चित्रांगद मौर्य ने बनवाया था। मेहरानगढ़ दुर्ग है वो राव जोधा ने बनवाया था। लोहागढ़ दुर्ग है वो नरेश भूपत ने नरेश भूपत ने बनवाया था। और इसके बाद है गढ़ गिठली है वो अजयपाल ने क्या इसका निर्माण करवाया था। तो बताइए कौन सा इनमें से सुमेलित नहीं है, आपको बताना है चार ऑप्शन में से क्या आएगा, क्या आएगा इसमें। तो इसमें आ जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी है कि लोहागढ़ दुर्ग वो नरेश भूपत ने बनवाया था, ऑप्शन नंबर सी है कि आपका असंगत था। बाकी चित्तौड़गढ़ दुर्ग वो चित्रांगद मौर्य ने बनवाया था, मेहरानगढ़ दुर्ग वो राव जोधा ने बनवाया था, गढ़ गिठली दुर्ग है वो क्या है अजयपाल ने इसका निर्माण करवाया था। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि मैगजीन यानी अकबर का किला स्थित है, बताइए। मैगजीन यानी अकबर का किला वो कहाँ स्थित है बताइए। चार ऑप्शन में से क्या आ जाएगा इसमें, क्या आ जाएगा चार ऑप्शन में से? तो इसमें जो भी आपको सही लगेगा उसको आपको नोट डाउन कर लेना है। क्या आएगा चार ऑप्शन में से? तो इसमें आ जाएगा आपका मैगनी मैगजीन यानी अकबर का किला है वो कहाँ पे है? अजमेर में। ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा आपका बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बता रहा है कि तिलवाड़ा यानी बाड़मेर में किस लोक देवता का मेला बढ़ता है, बताइए। तिलवाड़ा बाड़मेर में किस लोक देवता का मेला बढ़ता है, आपको बता रहा है। चार ऑप्शन में से सही जवाब क्या आएगा इसमें, क्या आएगा चार ऑप्शन में से? तो इसमें आ जाएगा आपका Mallinath ji. Option number D है वो आपका बिल्कुल सही जवाब होगा। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। जैसलमेर के भाटी शासकों की कुलदेवी का आपको नाम बताना है, बताइए। जैसलमेर के भाटी शासकों की कुलदेवी का नाम बताइए। चार ऑप्शन में से क्या आ जाएगा, क्या आएगा चार ऑप्शन में से बताइए। तो इसमें अगर बात करें सही जवाब की, कौन सा आएगा इसमें? तो इसमें आएगा स्वांगिया जी। ऑप्शन नंबर सी है वो आपका बिल्कुल सही जवाब होगा। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि कौन सा युगम है वो असंगत है, कौन सा युगम असंगत है बताइए। चार ऑप्शन में से क्या आ जाएगा इसमें, क्या आएगा चार ऑप्शन में से, कौन सा युगम असंगत है बताइए। तो इसमें क्या आएगा आपका सही जवाब? ऑप्शन नंबर एक क्या देखा आपका तीज का मेला है वो श्रावण शुक्ला तृतीया को बढ़ता है, बिल्कुल सही। जम्बेश्वर मेला है वो फाल्गुन व आसोज माह में बढ़ता है, बिल्कुल सही। चार भुजा का मेला वो भाद्रपद शुक्ला एकादशी को बढ़ता है, बिल्कुल सही। गोगा जी का मेला है वो भाद्रपद कृष्ण, कृष्णाष्टमी को बढ़ता है, ये आपका गलत आ जाएगा इसमें। इसमें आएगा नवमी को बढ़ता है, कब बढ़ता है ये? भाद्रपद की नवमी को बढ़ता है। ऑप्शन नंबर डी है वो क्या इसमें असंगत था। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। नारी चरित्रो चरित्रोत्थान व वेदव्य दोष निवारण के लिए कौन सा व्रत स्मरणीय है बताइए। नारी चरित्रोत्थान व वेदव्य दोष निवारण के लिए कौन सा व्रत है वो स्मरणीय है बताइए। चार ऑप्शन में से क्या आ जाएगा इसमें, क्या आएगा चार ऑप्शन में से? तो इसमें आएगा आपका अरुंधति व्रत। क्या आ जाएगा इसमें? अरुंधति व्रत आएगा। ऑप्शन नंबर ए आएगा आपका बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्या आपका, अब आपको बताना है कि चंद्र प्रभु जी का मेला कहाँ बढ़ता है बताइए। चंद्र प्रभु जी का मेला कहाँ पर बढ़ता है? चार ऑप्शन में से आपको बताना है सही जवाब क्या आएगा इसमें।
क्या आएगा इसमें? चंद्र प्रभु जी का मेला है वो कहाँ पर बढ़ता है ये आपको बताना था। चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं। तो इसमें अगर बात करें सही जवाब की, चंद्र प्रभु जी का मेला है वो तिजारा अलवर में बढ़ता है। ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा आपका बिल्कुल सही जवाब। अगर आपने ऑप्शन नंबर ए चुना तो आप अपना एक नंबर जोड़ सकते हो। नेक्स्ट क्या आपका, वीरपुरी का मेला कब व कहाँ बढ़ता है बताइए। वीरपुरी का मेला कब व कहाँ पर बढ़ता है ये आपको बताना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चार ऑप्शन आपको दिए मैं सही जवाब बताइए क्या आ जाएगा इसमें, क्या आ जाएगा इसमें? तो इसमें आएगा आपका श्रावण मास का जो अंतिम सोमवार होता है तब ये मेला बढ़ता है। कहाँ पे बढ़ता है? मंडोर जोधपुर में। श्रावण मास का अंतिम सोमवार को मंडोर जोधपुर में वीरपुरी का मेला बढ़ता है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि राजस्थान में सती प्रथा सबसे ज़्यादा कौन सी जाति में प्रचलित थी, बताइए। राजस्थान में सती प्रथा सबसे ज़्यादा कौन सी जाति में प्रचलित थी, आपको ये बताना है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए क्या आ जाएगा इसमें। तो इसमें अगर बात करें सही जवाब की तो इसमें आएगा ऑप्शन नंबर बी, राजपूत समाज में क्या है जो सती प्रथा वो सबसे ज़्यादा प्रचलित थी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि एक तरफ आपको रीति रिवाज दे रखे हैं, एक तरफ आपको अर्थ दे रखा है उनका। तो इसमें ऐसे आपको बताना है कि कौन सा है वो असंगत है, बताइए। चार ऑप्शन में से क्या आएगा, कौन सा असंगत है। ये क्वेश्चन आपके रिपीट हो रहे हैं क्योंकि राजस्थान जीके का जो आपका पोर्शन था, राजस्थान की कला संस्कृति से संबंधित क्वेश्चन मैंने आपको क्या है टोटली आपको मैं करवा चुका हूँ। अब आपका रिवीजन चल रहा है। जो भी नए स्टूडेंट जुड़ रहे हैं, जिन्होंने पहले नहीं लगाया था वो अभी क्या ज्वाइन कर सकते हैं। और जो पुराने वाले स्टूडेंट है उनको तो पता ही है, अगर वो लगाना चाहते हैं तो उनको पता लग जाएगा कि उनको कितना याद है। ये चीज़ें आपके दिमाग में बिल्कुल फिट हो जाएगी। तो आपको क्या टेस्ट लगातार लगाते रहना है। कुछ एक क्वेश्चन नए आएंगे इनमें, कुछ एक पुराने होंगे। ऑप्शन नंबर एक क्या लिखा है, गोना क्या होता है? विवाहित कन्या को वयस्क होने पर ससुराल भेजना। बडार क्या होता है? विवाह अवसर पर सामूहिक प्रतिभोज। सामेला क्या है? वर वर के वधु घर आगमन पर वधु के पिता द्वारा स्वागत। न्यांगल क्या होता है? गृहस्थाश्रम में प्रवेश। तो ऑप्शन नंबर डी है वो आपका क्या है इसमें गलत है और बाकी तीनों सही थे। अगर आपने ऑप्शन नंबर डी किया तो आप अपना एक नंबर जोड़ सकते हो। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि राजस्थान में एक हज़ार चार सौ चौवालीस खंभों वाला मंदिर कहाँ है, बताइए। राजस्थान में एक हज़ार चार सौ चौवालीस खंभों वाला मंदिर कहाँ पे है, बताइए। चार ऑप्शन में से क्या आ जाएगा इसमें, क्या आ जाएगा चार ऑप्शन में से? सही जवाब बताना आपको क्या आना चाहिए।
तो अगर इसमें बात करें सही जवाब की तो इसमें आ जाएगा आपका ये मंदिर रणकपुर में है। कहाँ पे है? रणकपुर में। नेक्स्ट क्या आपका? देलवाड़ा के जैन मंदिर का निर्माण हुआ, यानी देलवाड़ा के जो जैन मंदिर है उनका निर्माण कब हुआ था ये आपको बताना है। चार ऑप्शन आपको दिए में से जो आप बताइए क्या आ जाएगा इसमें। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपसे पूछे जा रहे हैं। तो इसमें अगर आपने ऑप्शन नंबर बी चुना है कि ग्यारहवीं शताब्दी में, तो आपका बिल्कुल सही जवाब, आप अपना एक नंबर जोड़ सकते हो। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि लोकगीतों का सर्वाधिक महत्व है। लोकगीतों का सर्वाधिक महत्व है, बताइए किसमें है, किसके लिए है लोकगीतों का सर्वाधिक महत्व, वो आपको बताना है। चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, क्या आएगा चार ऑप्शन में से? तो इसमें आएगा आपका सही जवाब, वो आएगा परंपराओं के संरक्षण में क्या है, लोकगीतों का सर्वाधिक महत्व होता है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि वर को जादू टोने से बचाने के लिए स्त्रियों द्वारा गाया जाने वाला गीत क्या कहलाता है? वर को जादू टोनों से बचाने के लिए स्त्रियों द्वारा गाया जाने वाला गीत है वो क्या कहलाता है? चार ऑप्शन में से बताइए क्या आएगा इसमें, क्या आएगा चार ऑप्शन में से? तो इसमें आ जाएगा आपका कामण होता है। वो क्या होता है? कामण गीत होता है, जो क्या है वर को जादू टोने से बचाने के लिए स्त्रियों द्वारा गाया जाने वाला गीत होता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि बोली एवं क्षेत्र का कौन सा युग्म है वो सुमेलित सही नहीं है। बताइए, एक तरफ बोली और क्षेत्र दे रखी है आपको, उनका बताना है कि कौन सा युग्म है वो सुमेलित नहीं है चारों ऑप्शन में से। ऑप्शन नंबर ए में है खिराड़ी बांसवाड़ा, ये बिल्कुल सही है आपका। ढूंढाड़ी लावा ये भी सही है। हाड़ौती झालावाड़ ये भी सही है। मेवाती कामा ये आपका गलत है। मेवाती कामा ये आपका गलत है। आपको एक होमवर्क दे रहा हूँ आज, आपको बताना है कि मेवाती है वो कहाँ की बोली है, ये आपको बताना है। मेवाती कहाँ की बोली है ये आपको बताना है नीचे कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट क्या आपका, क्षेत्रफल की दृष्टि से प्रथम स्थान वाली बोली कौन सी है? क्षेत्रफल की दृष्टि से प्रथम स्थान वाली बोली आपको बताना है कौन सी आएगी चार ऑप्शन में से, बताइए क्या आएगा। तो इसमें आ जाएगा आपका सही जवाब, वो आ जाएगा आपका मारवाड़ी। ऑप्शन नंबर बी अगर आपने किया है तो आप अपना एक नंबर जोड़ सकते हो। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि उस मध्यकालीन प्रथम इतिहासकार का नाम बताइए जिसने विस्तृत रूप से अपनी इतिहास संबंधी अवधारणा को लिखा है। क्या आएगा चार ऑप्शन में से? क्वेश्चन को ध्यान से सुने। उस मध्यकालीन प्रथम इतिहासकार का नाम बताना आपको जिसने विस्तृत रूप से अपने इतिहास संबंधी अवधारणाओं को लिखा है। चारों ऑप्शन में से बताना है सही जवाब क्या आएगा इसमें, क्या आएगा चारों ऑप्शन में से?
तो इसमें आ जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी आएगा बर्नी। क्या आएगा? बर्नी आएगा ऑप्शन नंबर सी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, निम्न में से किस इतिहासकार ने अकबर को धर्मयुद्ध का चैंपियन कहा है? बताइए। निम्न में से किस इतिहासकार ने अकबर को धर्मयुद्ध का चैंपियन कहा है? बताइए। चार ऑप्शन में से क्या आ जाएगा? क्या आएगा चार ऑप्शन में से? तो इसमें आएगा option number A Abul Fazl. Abul Fazl को क्या है कि धर्मयुद्ध का चैंपियन कहा जाता है। तो ये तो थे आपके आज जो आपका राजस्थान जीके का एक मॉडल पेपर हुआ है ऑनलाइन मॉक टेस्ट, उसके 20 क्वेश्चन। अब आपको बताना है कि इन 20 में से आपके कितने नंबर आए। आपको ये वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर जरूर करना है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। साथ में आपको क्या है, इधर एक बेल आइकन दिख रहा होगा, उसको आपको प्रेस कर लेना ताकि जब भी कोई नया वीडियो डालता है आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ जाए और आप जल्द से जल्द क्या वो क्लास ज्वाइन कर सको। तो आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं एक नई क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।